अरे सी, तु अपना मूग खोल, मैं तेरे दाद गिनूँगा ए हठीले बालक, तु वन के इन पशो को क्यों सताता है हम तो इन पशो को बाल बच्चों के समन रखती है तेरा साहस बढ़ता ही जाता है तेरा नाम रिशियों ने सर्वदमन रखा है, सो ठीक ही है अहा, क्या कारण है, कि मेरा स्ने इस बालक की ओर उमड़ा साहता है जो तु इस पच्चे को छोड़ न देगा, तो सीनी तुछ पर दोड़ेगी तीक है, सीनी का मुझे ऐसा ही डर है यह बालक अवश्य किसी तेजस्विवीर का पुत्र है इसका मुख अगनी के समान दबक रहा है हे प्यारे बालक, सीनी के बच्चे को छोड़ दे, मैं तुझे खिलो न दूँगी पहले खिलो न दे दो, लाओ, काँ है हाँ, इसके हाथ में चक्रवर्तियों के लक्षन है पंगलियों पर कैसा आदबुझ जाल है और हथेली की शोभा प्रातह कमल को भी लज्जित कर रही है हे सकी सुवरता, यह बातों से न मानेगा जा, मेरी कुटिया में रुशिकुमार के खेलने के लिए मिट्टे का मोर रखा है उसे ले आ मैं अभी लिया आती हूँ तब तक मैं इसी सीं के बच्चे के साथ खेलूँगा इस सुंदर बालक से खेलने को मेरा मन कैसा लल चाता है धन्य है वे मनुश्य जो अपने पुत्रों को गोध में लेकर उनकी अंग की धूली से अपनी गोध मैली करते हैं और पुत्रों के मुख अकारण हसी से खुलकर उज्वल दांतों की शोभा दिखाते और तुतले वचन बोलते हैं क्यों रे ढीट तु मेरी बात कान नहीं धरता कोई रुशी कुमार यहां है हे महात्मा तुम ही आओ और कुपा करके इस बली बालक के हाथ से सींग के बच्चे को छुडाओ अच्छा हे रुशी कुमार तुमने तपोवन के विरुद्ध यहां आचरण क्यों सिखा है जिससे तुमारे कुल की लाज जाती है यह तो कोई अच्छी बात नहीं हे बड़भागी यह रुशी कुमार नहीं है सत्य है उसके काम ही ऐसे साहस के हैं यह रुशी कुमार नहीं जान पड़ता परन्तु मैंने तपोवन में वास देख इसे रुशी पुत्र जाना था आहाँ जब इसका हाथ छुने से मुझे इतना सुक हुआ है तो जिस बड़भागी का यह बेटा है उसे कितना हर्श होता होगा बड़े अचमबे की बात है तुम्हें क्यों अचमबा हुआ इसलिए हुआ कि इस बालक की और तुम्हारी सूरत बहुत मिलती है और तुम्हें जाने बिना भी इसने तुम्हारी बात मान ली हे तपस्विनी जो यह रुशिकुमार नहीं है तो किस वन्ष का है यह पुरू वन्षी है इसलिए इसकी सूरत मुझ से मिलती है पुरू वन्षियों में यह रीती तो निश्चित है कि युवा आवस्था में वे महलों में रहकर पृत्वी की रक्षा और पालन करते हैं और व्रिद्धा अवस्था आने पर वन्षितेंद्रिय तपस्वियों के आश्रम में व्रिक्षों के नीचे कुटे बना कर रहते हैं देवता जैसी शक्ति वाला या निडर और असाधारन वालक मनुश्य का पुत्र भला किस प्रकार होगा? हे परदेशी, तेरा यह संदेह तब मिट जाएगा जब तु जान लेगा कि इस पालक की मा मेन का नामक एक अपसरा की बेटी है उसी के प्रताप से इसका जन्म देव पितर के इस तपोवन में हुआ क्या तो बड़े आनन की बात सुनाई? इससे कुछ और आशा बढ़ी, इसकी माता किस राजर्शी की पत्नी है? जिस राजा ने अपनी विवाहिता स्त्री को बिना अपराद छोड़ दिया है, उसका नाम मैं ना लूँगी यहा कता तो मुझ पर लगती है भला, अब इस बालक की मा का नाम पूछो